नमस्कार किसान साथियों, मैं सहदेव चौधरी, मेरे YouTube channel farmer talk में एक बार फिर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का जो ये वीडियो है वो कपास की महत्वपूर्ण 10 किस्मों के बारे में होने वाला है। जैसा कि आप जानते हैं, किसान भाई अपने खेतों में अब जो कपास की खेती करना चाहते हैं, अपने खेतों को तैयार कर रहे हैं, तो वह इस दुविधा के अंदर है कि अपनी मिट्टी के लिए कौन सी किस्म अच्छी रहेगी, उसका उत्पादन कैसा रहेगा। इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाना उचित समझा। आज इस वीडियो को आप पूरा देखें, 10 किस्में कौन सी मिट्टी के लिए कितनी उपयोगी है, उनकी क्या-क्या खासियत है, इन सब के बारे में इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे द्वारा नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो हम बात करते हैं सबसे पहले कपास की प्रथम वैरायटी के बारे में, जो कि अपना है राशि का 773। इस जो वैरायटी है इसको ज़्यादा पानी और भारी मिट्टी है उसके लिए उपयुक्त माना जाता है। ये भारी मिट्टी के अंदर ज़्यादा उत्पादन देती है और इसको पानी की ज़्यादा आवश्यकता रहती है। ये काली और जलोढ़ मिट्टी के लिए बेहद ही उपयुक्त अपना किस्म है। इसको जो किसान भाई जिनकी मिट्टी काली और जलोढ़ मिट्टी है, जो ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, उस मिट्टी के अंदर इस राशि 773 का उपयोग करें। इसके जो बोल होते हैं वो भी बड़े होते हैं और आकार में बड़े होते हैं, उत्पादन भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके बाद हम बात करते हैं दूसरी जो वैरायटी है वो राशि 776। ये भी आपके खेत की मिट्टी थोड़ी हल्की व मध्यम है तो आप इस किस्म की बुआई कर सकते हैं। इसके बोल भी काफी बड़े होते हैं और इनसे जो जब फटते हैं तो इनसे कपास निकालनी बहुत आसान रहती है और इनको आप जहां कम पानी की उपलब्धता है वहां पर भी आप इसको लगा सकते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं तीसरे नंबर की वैरायटी, जो मैं दो वैरायटी साथ में आपको बता रहा हूं, वह है राशि की 602 व 650। हल्की व रेतीली मिट्टी व कम पानी वाले इलाके के लिए ये बहुत ही अच्छी किस्म है। इस मिट्टी के लिए इसको विशेष रूप से बनाया गया है। जिन किसान, जो किसान भाई जहां अपनी ट्यूबवेल वगैरह या छोटा मोटा पॉन्ड है उससे अगर वो कपास की खेती करना चाहते हैं, जहां कम पानी की उपलब्धता है, हल्की मिट्टी है, रेतीली मिट्टी है, जैसे पश्चिमी राजस्थान है, नागौर है, बीकानेर है, बाड़मेर, ऐसे जो जिले हैं जहां पर पानी की उपलब्धता कम है, मिट्टी हल्की है, भुरभुरी है, उस मिट्टी के लिए ये जो राशि का 602 व 650 की वैरायटी है वह बेहद शानदार रहने वाली है। अब हम बात करते हैं वैरायटी नंबर 4 की, जिसको हम यूएस इक्यावन सुपर बोलते हैं। इनके बोल हैं वो बहुत बड़े होते हैं और इनका जो प्रयोग है वो मध्यम हल्की मिट्टी वाले किसान इसको कर सकते हैं। ये उत्तर भारत के जो किसान हैं उनके लिए बेहद ही उपयोगी है। इसके बोल भी काफ़ी बड़े होते हैं, जो फटने के बाद इनमें से कपास निकालना बहुत आसान रहता है, इनका उत्पादन भी ज़्यादा होता है। अब हम बात करते हैं वैरायटी नंबर 5 की, जो कि है सरपास का 7172। ये जो कपास की वैरायटी है ये भारी मिट्टी के लिए उपयुक्त है, अधिक पानी की आवश्यकता होती है। इसके बोल भी काफ़ी बड़े होते हैं, इसका उत्पादन भी ज़्यादा होता है, इसकी शाखाएं लंबी और बड़ी होती है और इसमें बोल की जो संख्या होती है वो भी ज़्यादा होती है, इसका जो फैट है वो भी ज़्यादा आता है। किसानों के लिए ये फायदेमंद किस्म मानी जाती है।
अब हम बात करते हैं किस्म नंबर छह की, जो कि सरपास की बेहतर बेहतर है। इसको बनाया गया विशेषकर भारी मिट्टी के लिए। जो किसान भारी मिट्टी, जिनकी मिट्टी अच्छी होती है, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी होती है, वहां इसकी खेती करना उपयोगी रहता है। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है, उत्पादन ज्यादा होते हैं, इसमें बोल की संख्या बहुत ज्यादा होती है, बड़ी होती है और इसका उत्पादन है, प्रोडक्शन है, वो बहुत ज्यादा होता है। जहां पानी की ज्यादा उपलब्धता है वहां के किसान इस मिट्टी को लगा सकते हैं। अब हम बात करते हैं सात नंबर पर श्री राम का पैंसठ अट्ठासी। इस जो ये वेराइटी है इसकी बोल का आकार अच्छा व बड़ा होता है। ये मध्यम व हल्की मिट्टी जहां होती है वहां किसान इसको लगा सकते हैं और इसका उत्पादन भी ज्यादा होता है, बोलों की संख्या भी ज्यादा होती है। और ये जो जहां पर ज्यादा पानी की उपलब्धता है, जहां पर जलोढ़ और चिकनी मिट्टी, काली मिट्टी होती है, वहां पर इस वैरायटी को लगाना सबके लिए सर्वोत्तम रहेगा। अब हम बात करते हैं आठ नंबर वैरायटी जो कि है माइको का M R C seventy three seventy three Dhandev की। इसकी पकने की अवधि है 60 से 70 दम में वे पककर तैयार हो जाती है। इसमें अधिक शाखाओं के सा, साथ फैलने वाला पौधा होता है, इसकी शाखाएं ज्यादा होती है, पौधा फैलता है, बड़े आकार के बोल होते हैं, वजन से अच्छी मात्रा फटने और जमा करने में आसानी होती है। इसके जो बोल बड़े होते हैं तो इनमें वजन भी ज्यादा होता है, तो किसान के लिए फायदा रहता है कि इसका प्रोडक्शन भी ज्यादा होता है और इसको जमा करने में भी आसानी होती है। जो लेबर लगी होती है उसको इसको निकालने में भी आसानी रहती है, कम समय के अंदर, कम लागत के अंदर इसको ज्यादा रूप में कलेक्ट किया जा सकता है। अब बात करते हैं सरपास 7007 की। बारी व हल्की दोनों प्रकार की मिट्टी के लिए उपयुक्त है। सरपास कंपनी ने इसको विशेषकर दोनों मिट्टी के लिए मिक्सर जो ये वैरायटी है वो तैयार की है उन्होंने। हल्की और भारी दोनों प्रकार की मिट्टी के लिए काम में आ सकती है। इसकी जो पकने की अवधि है वो 170 से 175 दिनों की है। ये पूर्णतः रस चूसक जो व्हाइट फ्लाई वगैरह ऐसे जो कीट होते हैं इनके लिए पूरी तरह से प्रतिरोधी है। और विशेषकर एक और बात, किसान भाई मेरी बातों पर गौर करते हुए जिन इलाकों में जो वैरायटी बेटर काम करती है वही वैरायटी काम ले, अपनी जमीन को देख ले, अपनी जमीन है उस तरह से जो भी इनमें से बढ़िया वैरायटी लगती है आपके इलाके के हिसाब से उस वैरायटी को आप लगा सकते हैं। एक आपके और भी बहुत सी वैरायटियां आपके अंकुर वगैरह ऐसी बहुत सी वैरायटियां बाजार के अंदर उपलब्ध है। क्रिस्टल का आता है कपास, तो नरमा और कपास जो आपकी मिट्टी के अनुकूल और बढ़िया बीज आपको जो लगता है वो आप लगाएं और अपने मिट्टी को आराम से देख लें। धन्यवाद।